जय श्री राम, मैं हूँ देवेश, करता हूँ निवेश। दोस्तों, आपको जानकारी है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहले चरण की फ्री ट्रेड डील हो चुकी है, लेकिन उस ट्रेड डील से भविष्य के खुल गए हैं रास्ते। वो रास्ते कैसे खुले हैं कि ऑस्ट्रेलिया की जो सरकार है वह सालाना पैंसठ बिलियन डॉलर खर्च करती है सामान और सर्विसेज खरीदने पर। तो ऑस्ट्रेलिया की सरकार यह जो पैंसठ बिलियन डॉलर का खर्चा करती थी, जो भी गुड्स एंड सर्विसेज ऑस्ट्रेलिया की सरकार खरीदती थी, इस पैंसठ बिलियन डॉलर की खरीद के लिए जो भी ऑर्डर्स होते थे, उन ऑर्डर्स के लिए भारतीय कंपनियाँ अभी तक अप्लाई भी नहीं कर पाती थी। मतलब पैंसठ बिलियन डॉलर का जो ऑस्ट्रेलियन सरकारी मार्केट है उसमें अभी तक हमारे लिए घुसने की परमिशन तक नहीं थी। उन ऑर्डर्स के लिए ना तो हम अपने प्रोडक्ट्स को, ना हम अपनी प्रतिभा को और ना ही अपनी प्राइस को बता पाते थे। ऑस्ट्रेलिया ने एक दीवार खड़ी कर रखी थी जिसके कारण उन पैंसठ बिलियन डॉलर के सरकारी ऑर्डर्स में हमारा हिस्सा था जीरो, जीरो था हमारा हिस्सा। लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया वह पूरा का पूरा सरकारी मार्केट भारत के लिए खोल रहा है। इस प्रकार से जो पैंसठ बिलियन डॉलर की सालाना सरकारी खरीद है उसमें भारत जो है घुस सकता है। ऑस्ट्रेलिया के सरकारी मार्केट में अब भारत की पहुँच होने वाली है और इसके लिए ऑस्ट्रेलिया अपने कानून में परिवर्तन करने को तैयार है, क्योंकि अभी क्या था, केवल ऑस्ट्रेलिया की कंपनियाँ ही सरकार को सामान और सर्विसेज बेच पाती थी, लेकिन चूँकि अब भारतीय कंपनियाँ भी ऑस्ट्रेलियन सरकार को सामान और सर्विसेज बेचने वाली हैं, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को अपने कानून में परिवर्तन करना होगा। अब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया भारत को दे रहा है सुविधा, तो एक हाथ से लेते हैं तो दूसरे हाथ से देते भी हैं। भारत सरकार भी गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट लॉज में परिवर्तन करेगी ताकि भारत सरकार का जो सरकारी मार्केट है उसमें ऑस्ट्रेलियन कंपनियों को बिड डालने का अवसर मिल जाए। ऑस्ट्रेलियन कंपनियाँ इंडियन गवर्नमेंट मार्केट में अब कम्पीट कर पाएँगी। ये हुआ है दोस्तों बेसिकली एक बराबरी का सौदा, लेकिन इस बराबरी के सौदे में हमारे लिए जो पैंसठ बिलियन डॉलर का मार्केट खुला है वह महत्वपूर्ण है। पैंसठ बिलियन डॉलर में बहुत बड़ा हिस्सा है सरकारी डिफेंस खर्चे का। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि जो डिफेंस है ऑस्ट्रेलिया का वो बजट हमें नहीं मिलेगा और डिफेंस को फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में शामिल भी नहीं किया गया है। डिफेंस जो डील्स होती हैं वो अलग तरीके से होती हैं, आपको भी पता है। कोई भी देश डिफेंस कारोबार को फ्री ट्रेड डील में शामिल नहीं करता, तो उसको हम अलग करते हैं। फिर भी फिर भी पैंसठ बिलियन डॉलर में करीबन 10 बिलियन डॉलर का मार्केट ऐसा है जिसमें भारत को घुसने की अनुमति तुरंत मिल गई है, तुरंत। अब धीरे धीरे क्या होगा, भारत और ऑस्ट्रेलिया जो है अगले 75 दिनों में मिल बैठेंगे और भारत की उन सर्विसेज को और उन सामान को आइडेंटिफाई करेंगे जिनको ऑस्ट्रेलिया के सरकारी मार्केट में एक्सेस दी जानी है। साथ में भारत और ऑस्ट्रेलिया मिल बैठ के तय करेंगे कि कानूनों में किस प्रकार से परिवर्तन कब तक किया जाना है। कुल मिला के एक अच्छे काम की शुरुआत हो चुकी है और इस प्रकार भारत को मिलने जा रही है 10 बिलियन डॉलर के ऑस्ट्रेलियन सरकारी मार्केट तक पहुंच। 10 बिलियन डॉलर को यदि आप रुपए में कन्वर्ट करिए तो होता है करीबन छिहत्तर हजार करोड़ का आंकड़ा। छिहत्तर हजार करोड़ के मार्केट में अब हम घुस सकते हैं। आप में से जो लोग व्यापार करते हैं उनको पता है नए मार्केट में घुसना ही इंपॉर्टेंट होता है। अभी तक ऑस्ट्रेलिया ने हमारे लिए नो एंट्री का बोर्ड लगा रखा था, वह नो एंट्री का बोर्ड अब हट रहा है। यह भारतीय कंपनियों के लिए एक बहुत अच्छा घटनाक्रम है। अब दोस्तों भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो फ्री ट्रेड डील हुई है उसका कई कंपनियों को लाभ हो रहा है, यह हमने चर्चा भी करी हुई है। साथ में आपको ध्यान हो, मार्च महीने में, फरवरी महीने में हमने बार-बार, कई बार, अनेक बार, हर बार आप लोगों से कहा था कि भाई साहब मार्केट में कमजोरी है, खरीदने का मौका, डर खरीदने का मौका अभी है, अभी है, अभी है। आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स ने पंद्रह हजार के लेवल पर भर भर के दोनों हाथों से माल उठाया और आज आप शेयर मार्केट देख लीजिए, पंद्रह हजार सात सौ के लेवल से टप्पा खाकर निफ्टी आज अठारह हजार को पार कर चुका है। निफ्टी में आ गई है तूफानी तेजी और इसका सीधा सीधा लाभ हुआ है सभी आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स को। आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स के घरों पर आज लक्ष्मी जी बरस रही हैं। लेकिन दोस्तों अवसर अभी भी खत्म नहीं हुए हैं, अवसर भविष्य में और आएंगे, लेकिन आप सीख लीजिए टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं। रामनवमी का डिस्काउंट दिया जा रहा है 38% का, जो कि हो जाएगा अगले छह दिनों में खत्म। ध्यान से सुनिएगा, छह दिनों बाद खत्म हो जाएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके आप आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स जितने जल्दी ज्वाइन करेंगे उतने ज्यादा फायदे में रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।